जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों 9 सितंबर को शुक्र कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं। इस दिन रात में एक बजकर इकतालीस मिनट से शुक्र कन्या राशि में गोचर करेंगे और 4 अक्टूबर की सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट तक इसी राशि में स्थित रहेंगे। शुक्र के कन्या राशि में होने वाले इस गोचर का असर मेष राशि के जातकों पर कैसा होने वाला है, इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें। इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेंगी। मेष राशि की यदि बात करें तो मेष राशि के लिए शुक्र का यह गोचर इनके छठे भाव में होगा। शुक्र दूसरे और सातवें घर का मालिक है, जो आपकी पत्रिका में, आपकी कुंडली में प्रबल मार्केश और मार्केश है। इसका मतलब कि इस गोचर से आपके शत्रुओं का नाश होगा। आपके शत्रु इस समय पराजित होंगे। अगर आप स्वास्थ्य संबंधी किसी परेशानी से परेशान थे, काफ़ी दिनों से आप किसी बीमारी से जूझ रहे थे, तो आपको उससे अब निजात मिलने वाली है। लेकिन आपको सावधानी रखनी है। आपको अपने मित्रों के साथ किसी तरह के विवाद का सामना भी करना पड़ सकता है, तो यहाँ आपको ज़रूर सावधानी रखनी होगी। शुक्र ग्रह कन्या राशि में नीच के माने जाते हैं, इसीलिए आपको थोड़ी सी सावधानी वाहन चलाते समय भी बरतनी होगी। लेकिन आपके लिए शुक्र यहाँ धन प्राप्ति के योग बना रहे हैं। विपरीत लिंग के प्रति आपके लिए आकर्षण बढ़ सकता है। विवाह में आप के विवाह में यदि बाधाएं आ रही थी तो वो बाधाएं आपके समाप्त हो सकती हैं, लेकिन प्रेम संबंध के मामले में आपको सावधानी ज़रूर रखनी होगी, वरना आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।